नमस्कार दोस्तों, Wellness with Damayanti इस चैनल में आप सभी का दिल से स्वागत है। और आप सभी जानते हो कि मुझे जो अच्छा लगता है मैं आपको शेयर करती हूँ। और हाँ, आपको ये भी पता है, आप अगर मेरे वीडियो देखते हो तो मैं एक नेटवर्कर भी हूँ। और इसी सिलसिले में आ, मुझे अच्छा खासा बिजनेस डेवलप करना है, इसीलिए मैं दीपक बजाज जी सर है उनका बनिए networkmarketing मिलेनियर ये बुक पढ़ रही थी। तो मुझे इसमें से बहुत सारी बातें अच्छी लगी है, बट इसमें से जो मेन मेन मुझे अच्छी लगेंगी उसके ऊपर मैं फोकस करके आपको शेयर करने की कोशिश करने वाली हूँ ये वीडियो से। आगे भी छोटे छोटे वीडियोस आ जाएंगे सिर्फ ये बुक के अकॉर्डिंग। ओके, तो ये कोई भी प्रमोशन नहीं है दोस्तों, मैं तो आपको एक मतलब रिक्वेस्ट कर रही हूँ कि अगर ये आपको बुक मिलेगा, बनिए networkmarketing मिलेनियर दीपक बजाज जी का, ज़रूर इसे पढ़िए, क्योंकि ये बिजनेस ना ही केवल आपको पैसा कमाना, टीम बनाना, रिगार्डिंग मतलब पैसे के बारे में ही नहीं, बट हमारी पूरी ज़िंदगी इससे बदल सकती है। आम तौर पे जो जीने वाला आदमी भी इससे बहुत कुछ बातें सीख सकता है, ऐसा मुझे लगता है। और ऑनेस्टली मैं चाहती हूँ कि हर कोई इसे परचेस करिए और इसे ज़रूर पढ़िए। ओके, तो आज मैं आपके लिए एक छोटा सा वीडियो लेके आई हूँ यही बुक से। एक समय की बात है, संगीत के एक मशहूर शिक्षक थे जो सिर्फ अपने संगीत के ज्ञान के लिए ही नहीं पर अपने विवेक के लिए भी जाने जाते थे। एक दिन करीब चालीस साल का एक आदमी उनसे मिलने आया और उनके सामने संगीत सीखने की अपनी इच्छा रखी। शिक्षक ने उनसे पूछा कि वह संगीत के बारे में क्या जानते हैं। उन्होंने कहा कि पाँच छः साल तक उन्होंने संगीत सीखा है और वह एक ग्रुप में गाते भी थे, पर उसने पिछले कुछ कुछ सालों से गाना बंद कर दिया है। शिक्षक ने कहा कि उसे संगीत में महारत हासिल करने में पूरे तीन साल लगेंगे और इसकी कीमत अस्सी हज़ार रुपये होगी। उस व्यक्ति को यह बहुत महंगा लगा और वह वहीं बैठकर विचार करने लगा। तभी एक बारह साल का लड़का उनसे मिलने आया और उनसे मिलने आया और उनसे संगीत सीखने की इच्छा जाहिर की। शिक्षक ने उनसे पूछा, उस बारह साल के लड़के को, कि वह संगीत के बारे में क्या जानता है।
उसने कहा कि वह संगीत के बारे में कुछ भी नहीं जानता है। बारह साल के लड़के ने कहा कि वह कुछ भी नहीं जानता है। तो शिक्षक ने उनसे कहा कि संगीत में पारंगत होने के लिए उसे एक साल लगेगा और बीस हज़ार रुपये देने होंगे। अभी क्या हुआ, जो पहले जो चालीस साल का जो एक व्यक्ति आया था, वो उधर ही बैठे थे वो। तो जो आदमी वहाँ बैठा था, ऐसा सुनकर गुस्से में वो भन आया और गुरु से पूछने लगा, मैं संगीत के बारे में बहुत कुछ जानता हूँ और मेरे पास इसका अच्छा खासा अनुभव है, तो फिर संगीत के बारे में कुछ नहीं जानने वाले बालक मुझसे दो साल पहले और साठ हज़ार रुपये कम में कैसे पारंगत हो जाएगा? शिक्षक ने जवाब दिया कि महारत हासिल करने के लिए तो केवल एक साल और बीस हज़ार रुपये ही लगेंगे, पर आपने जो पहले से सीखा है उसे भुलाने में दो साल और साठ हज़ार रुपये लगेंगे। और इस कहानी के ऊपर दीपक बजाज जी कह रहे हैं कि आपने आज तक जो सीखा है, अगर आप उसे भुलाने की तैयार तैयार है, वो भूलने के लिए तैयार है, तो नई चीज़ों को सीखना आसान और जल्दी हो जाता है। तो I hope कि दोस्तों ये वीडियो से आपको भी बहुत कुछ जानने को मिला है और आपको अच्छा भी लगा है। तो चलिए इस वीडियो को जल्दी से जल्दी लोगों को शेयर कीजिए, लाइक कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब करने के लिए ना भूलिए। धन्यवाद। और ये कोई भी प्रमोशन नहीं है, मुझे अच्छा लगा इसलिए मैं आपको शेयर करती हूँ। So thank you so much.